अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं Seema Kausar B T M Bangalore से। दोस्तों, फ़लस्तीन में अब तक हज़ारों लोग मर गए, बड़ों को तो छोड़िए, हज़ारों बच्चे शहीद हो गए वहाँ पर, बच्चे। मगर फिर भी हम लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है ना, स्पेशली हिंदुस्तान के मुसलमानों को, हिंदुस्तान के इंटेलेक्चुअल्स को, चाहे वो कोई भी कौम को बिलोंग करते हों, नहीं फ़र्क पड़ रहा है ना। जबकि दुनिया भर से आवाज़ें उठ रही, दुनिया भर में प्रोटेस्ट हो रही, मगर हमें लोग हमारी दुनिया में मस्त हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है हमना। यहाँ तक हॉलीवुड के एक्ट्रेसेस जिनको ख़ास करके मुसलमान भद्दी भद्दी बातें करती, आधे कपड़े पहनने वाले, नंगे घूमने वाले, फिर भी उनके इतनी भद्दी भद्दी बातें करने वाले उनके ऊपर, उनके मूवीज़ तो जाको देखती, फिर उनको उतना ही ज़्यादा क्रिटिसाइज़ भी करती। जब क्रिटिसाइज़ करती तो क्यों जाके उनके मूवीज़ देखती, ये मुझे नहीं समझ में आता। खैर जो भी हो, जो इतनी भद्दी बातें करते थे उनके बारे में, आज वो एक्ट्रेसेस तक, हॉलीवुड के एक्ट्रेसेस तक साइन कर को कि ये खून खराबा बंद करो, जो फ़लस्तीन के साथ हो रहा है वो गलत हो रहा है, फ़लस्तीन में बच्चे मर रही, औरतें मर रही, और जो भी फ़लस्तीन के ऊपर कर रहा है इजराइल, ये गलत बोल को लेटर लिख को पूरे सिग्नेचर्स कर को अपने प्रेसिडेंट को लेके जाके दी। उनको पता है उनके इस तरह से लेटर देने से कोई उनकी गवर्नमेंट को फ़र्क नहीं पड़ने वाला, अमेरिका के प्रेसिडेंट को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, मगर फिर भी लेके जाके दी। क्यों दी? क्योंकि एक अपनी मॉरल सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, अपनी जिम्मेदारी समझ को लेकर जाको दी उन्होंने। उनके इस तरह से साइन करके दे डालने से उनको कोई फ़र्क पड़ता है, हमारे साइन करने से फ़र्क पड़ता है बोल को नहीं दी, मगर गलत को गलत बोलने की ताकत रखती उन्होंने, गलत को गलत बोलना अपने जिम्मेदारी समझती उन्होंने।
उसी तरह से हिंदुस्तान में भी सोनम कपूर होंदे, प्रियंका चोपड़ा होंदे, इनो लोग तक फ़लस्तीन के साथ खड़ी, इज़राइल को गलत बोल के बोल रही और इस खून खराबे को बंद करने की दुहार लगा रही। मगर हमें क्या कर रही? और स्पेशली हमारे so called Muslim actor actresses जो हैं, आज मेरे सवाल इनके लिए हैं और आप लोगों के लिए हैं। इन लोगों का जब एक ऑरेंज कलर को लेकर इश्यू बन गया था, तब पूरी सोसाइटी इनके साथ खड़ी, इनके मूवीज हिट कराए आप लोग। आज इन लोगों डिप्लोमेसी दिखा रही, चाहे हमारे फार्मर के साथ, फार्मर्स के साथ कुछ हो, या हमारे रेसलर्स औरतों के साथ कुछ हो, या एनआरसी हो, या आज फ़लस्तीन का इश्यू हो, कुछ भी होंदे, सिर्फ इनो गवर्नमेंट के साथ गुड बुक्स में रहने के लिए, डिप्लोमेसी के लिए, अपनी मुफात, मतलब अपने मूवीज़ को कहीं अफेक्ट ना हो जाए, अपनी इनकम पे कोई आँच ना आ जाए, अपने मूवीज़, अपनी इनकम, सोर्स ऑफ इनकम कहीं बंद ना हो जाए, इस वजह से इन्हों हर चीज़ के लिए खामोश रहती। और हमें लोग बेवकूफ़ों की तरह जब इन पे कोई आंच आती है, जब इनके बेटे को नारकोटिक्स वाले ट्रैप करती हैं, उस वक्त सारा हिंदुस्तान, सारे मुसलमान इनके साथ खड़े होती, इनके फेवर में बात करती, इनके लिए आवाज़ उठाती। जब इनके मूवी मूवीज़ के ऊपर अगर कोई ऑरेंज कलर का जो लेके जो हंगामा हुआ था, तब पूरे लोग इतना ज़्यादा साथ दिए उनको। क्या इनकी कोई मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है? इनकी कोई सोसाइटी के लिए होंदे, अपनी कम्युनिटी के लिए होंदे कोई जिम्मेदारी नहीं है? आज आप लोग एक जिम्मेदारी उठाओ। इन लोगों को खामोश रहने से इनकी खामोशी तोड़ना होगा इन लोगों को, और वो काम आप लोग करवाओगे। धुन की, शाहरुख खान की नई मूवी आ रही है, जिस तरह से एटलीस्ट हिंदुस्तान दुनिया के हर कोने कोने से जो भी चीज़ें इजराइल को सपोर्ट कर रही प्रोडक्ट्स, उनका बहिष्कार कर रही, उनका बॉयकॉट कर रही। तो आज आप लोग ये जो अपने मुफाद के लिए जो मुंह पे सील लगा के बैठी, इन लोगों की सील तुड़वाना है तो आप लोग इनके मूवीज बायकॉट करो। दो मूवीज हिट कराए, सलमान खान की मूवीज हिट कराए, शाहरुख खान के दो दो मूवीज हिट कराए। आप बता दो इन लोगों को DUNKI मूवी को बायकॉट करके कि अगर हम लोगों तुम ना प्यार देती तो तुम्हारी भी कोई सोशल सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। वक्त पड़ने पर चुप्पी तोड़ना पड़ता है तुम्हें लोग भी। अपने मुफाद के लिए खामोश रहना ये कोई जिम्मेदार आदमी की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। मैं उम्मीद करती हूँ कि DUNKI मूवी देखने कोई मुसलमान नहीं जाएगा। और साथ ही साथ वो तमाम हिंदू भाइयों बहनों से गुजारिश है कि जो कोई भी समझता है कि इन लोगों की भी कोई जिम्मेदारी है, सही गलत के लिए बोलने की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो हर इंसान इनकी मूवी बायकॉट करेगा और इनको अपनी चुप्पी तोड़ने पे मजबूर करेगा। जय हिंद।